Hello everyone, my name is Dr. Shipra. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel learn with Dr. Shipra पर। आज का हमारा टॉपिक है Cholecystitis. बेसिकली इसमें होता क्या है, Cholecystitis का मतलब है inflammation of gall bladder. Gall bladder क्या होता है, जो हमारे पित्ताशय की जो थैली होती है उसको हम बोलते हैं gall bladder, ठीक है। अब जो gall bladder होता है, कहीं भी भी inflammation होगा तो वहाँ क्या होता है, रेडनेस आती है, ठीक है, और सूजन आती है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि जो नॉर्मल जो gall bladder है वो कैसा है, ग्रीन कलर का दिख रहा है, और यहाँ पे जो स्वेलिंग आ रखी है वो क्या हो जाएगी हमारे रेड कलर में। Inflammation क्या होता है, रेडिश होता है, ठीक है। अब जो inflammation होता है या कोई भी आइटिस वर्ड जो होता है वो inflammation के लिए होता है। Inflammation दो तरीके का हो सकता है। फर्स्ट इज अक्यूट, जो कि अभी हुआ है, अभी स्टार्ट हुआ है, वो क्या हो जाएगा, अक्यूट हो जाएगा। सेकंड होगा क्रॉनिक, जो लंबे समय से चल रहा है, जो बार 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 हो रहा है, उसे हम क्या बोलेंगे, क्रॉनिक। और उसके अलावा अब यहाँ हम Cholecystitis की बात करें तो अकॉर्डिंग टू Cause इसे दो टाइप्स में डिवाइड किया गया। First is obstructive cholecystitis, second is non obstructive cholecystitis. 90% cases में हमें Obstructive देखने को मिलेगा, किसकी वजह से, gall bladder में स्टोन होने की वजह से, या कोई ट्यूमर हो, कोई पॉलिप हो, या कोई भी अगर ग्रोथ होगी उसके कारण ऑब्स्ट्रक्शन होके जो inflammation होगा वो क्या हो जाएगा, Obstructive हो जाएगा। सेकंड इज Non-obstructive में क्या हो जाएगा, अगर कोई DM का पेशेंट है, मतलब डायबिटीज मेलाइटस है, कोई सीवियर sepsis का पेशेंट है, या कोई बर्न वगैरह है, उसके कारण अगर हो रहा है तो वो क्या हो जाएगा, Non-obstructive हो जाएगा। Obstructive जो होता है उसमें हमें मेनली हमें ज़रूरत पड़ती है किसकी, सर्जरी परफॉर्म करने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन जो Non-obstructive होता है उसमें हम मेडिसिनली या कंजर्वेटिव मैनेजमेंट उसे बेसिस पे ट्रीट कर सकते हैं। Etiology की हम बात करें तो जो भी हमारे मतलब inflammation होते हैं उनके बेसिक Cause क्या होता है, या तो कोई ट्रॉमा हो, कोई इन्फेक्शन हो, या कोई डिजीज के कारण, ठीक है, या फिर कोई ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह हो। जैसे हमने अपेंडिसाइटिस में भी पढ़ा कि ऑब्स्ट्रक्शन के कारण होता है, यहाँ भी हम पढ़ रहे हैं कि 90% केसेस में किसके कारण होता है, ऑब्स्ट्रक्शन के कारण होता है। अब यहाँ पे जो ऑब्स्ट्रक्शन के कारण जो अपेंडिक्स सॉरी ऑब्स्ट्रक्शन के कारण जो Cholecystitis होगा उसमें मेनली कौन से बैक्टीरियल ग्रोथ मिलेगी, E. coli मिल सकता है, Streptococci मिल सकता है, Salmonella या Klebsiella एक्सेट्रा, ये जो है हमें ज्यादा देखने को मिलेंगे। इसके अलावा अगर किसी को Typhoid Fever है तो 2nd वीक के बाद में या 2nd वीक के आसपास हमें Typhoid Cholecystitis देखने को मिल सकता है। Gallbladder stone होगा या कोई अदर ग्रोथ होगी उसके कारण हमें क्या देखने को मिलेगा, Obstructive Cholecystitis देखने को मिलेगा। Symptoms की बात करें तो यहाँ हमें बेसिकली फोर एफ याद रखना है। Four F is, first F is female, second is fatty, third is, uh, fertile and fourth is forty या fifty की जो फीमेल्स होती है, ठीक है। अब इस चीज से हमें क्या पता चला कि जो फीमेल्स होती है उसमें ये ज्यादा देखने को मिलता है क्या, Cholecystitis. सेकंड चीज ये याद रखिए, gall bladder से रिलेटेड जो एबनॉर्मलिटीज है या gall bladder से रिलेटेड जो डिजीज होती है वो फीमेल्स में ज्यादा देखने को मिलती है किसके कंपैरिजन में, मेल्स के कंपैरिजन में। अब यहाँ पे क्या होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारा gallbladder होता है वो कहाँ सिचुएटेड होता है, ये देखिए आप, ये हमारा क्या है, लीवर है। लीवर कहाँ होता है, हमारा जो डायफ्राम होता है, जो हमारा डोम शेप है, उसके जस्ट नीचे राइट साइड में क्या होता है, हमारा लीवर होता है, ठीक है। ये लीवर है, लीवर की जो इंफीरियर सरफेस मतलब जो नीचे वाली सरफेस होती है वहां क्या होता है, gall bladder होता है। इसका मतलब जो gall bladder है वो कहाँ है, राइट साइड में है, तो इसमें जो पेन होगा वो भी कहाँ होगा, राइट साइड में होगा। मेडिकल टर्मिनोलॉजी में बात करें तो Rt. Hypochondrium में पेन देखने को मिलेगा और जो पेन होगा वो क्या होगा, Colicky pain होगा, मतलब कुछ टाइम के लिए आएगा फिर चला जाएगा, फिर आएगा फिर चला जाएगा, ठीक है। और जो पेन है वो लंबे समय तक रहता है, किसमें, Cholecystitis में। पेशेंट को Nausea Vomiting देखने को मिलेगी, Low grade fever मिलेगा chills के साथ में, फैट का इंटॉलरेंस देखने को मिलेगा। Fat intolerance से क्या मतलब है कि जो हमारा जितना भी बाइल आके स्टोर होता है वो कहाँ होता है, gall bladder में होता है। अगर gall bladder की फंक्शनिंग प्रॉपर नहीं है तो मतलब उसके जो फंक्शंस है, मतलब फैट के डाइजेशन में जो हेल्प करता है, बाइल के सिक्रेशंस में हेल्प करता है, वो क्या होगा, वो नहीं हो पाएगा, उसके कारण क्या हो जाएगा, Fat intolerance देखने को मिलेगा, ठीक है। Feeling of Fullness, हमेशा फुल फीलिंग आएगा क्योंकि डाइजेशन प्रॉपर नहीं हो रहा है तो कुछ भी हम खाएंगे तो हमें फुल फुल फील होएगा। Abdominal distension देखने को मिलेगा और Tenderness देखने को मिलेगी किसमें, Rt. Hypochondrium में। यहाँ पे हमें Signs देखने को मिलेंगे दो, first is Murphy sign, second is Boas sign. जो बोआस Sign है वो हमें क्या मिलेगा, हाइपरएस्थेसिया देखने को मिलता है नाइन टू इलेवन रिब्स के, रिब्स के बीच में, ठीक है, राइट साइड में। और Murphy Sign का क्या मतलब है, देखो एक चीज याद रखो, मर्फीज ट्रायड हमने देखा था अपेंडिसाइटिस में और Murphy Sign हम देखते हैं Cholecystitis में, ठीक है। ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो आपको प्रैक्टिकल्स में भी पूछा जा सकता है, प्लस आपको थ्योरी एग्जाम्स में भी आ सकता है, ठीक है। तो जो Murphy Sign होता है इसमें हम क्या करते हैं, पेशेंट को राइट साइड में, देखो यहाँ डायग्राम में आपको दिख रहा है, यहाँ ये लीवर है, लीवर के जस्ट ये राइट साइड में हम लोग फिंगर से प्रेस करेंगे और पेशेंट को डीप ब्रीथ लेने को कहेंगे। इस तरीके से पेशेंट को डीप ब्रीथ लेके बोलेंगे और जब वो पूरा ब्रीथ ले लेगा उसके बाद उसको होल्ड करने के लिए बोलेंगे, ठीक है। इसमें क्या होगा, अगर gall bladder inflamed है तो पेशेंट को पेन होगा और वो उस ब्रीथ को छोड़ देगा, मतलब वो सडन रिलीज कर देगा ब्रीथ को। लेकिन अगर पेशेंट को गॉल मतलब कोई inflammation नहीं है, कोई Tenderness नहीं है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, वो नॉर्मल बिहेव करेगा। तो ये आपको क्या समझ में आ गया, Murphy Sign समझ में आ गया। Investigation में हम बात करें, जहां भी infla-, inflammation देखने को मिलता है वहां पे क्या होता है, डब्ल्यूबीसी रेज्ड मिलती है, डब्ल्यूबीसी बढ़ी हुई मिलती है, ठीक है। इस कंडीशन में भी हमें मिलेगी। जो Non-obstructive जो थे, हमें डायबिटीज मेलाइटस वगैरह को डायग्नोस करने के लिए हम ब्लड टेस्ट, यूरिन टेस्ट करवाएंगे। इसके अलावा 95% केसेस में हम यूएसजी करवाते हैं क्योंकि यूएसजी की जो एक्यूरेसी होती है वो ज़्यादा होती है। हम प्लेन एक्सरे भी करा सकते हैं gall stone वगैरह को पता लगाने के लिए कि gall stone कोई है तो नहीं gall bladder में, इस तरीके को देखने के लिए।
तो अगर ऐसा कुछ होता है तो हमें दो Sign देखने को मिलता है। First is triradiate sign and second is biradiated sign. Triradiate sign का मतलब क्या होता है, ये हमें कैसा दिखेगा, मर्सिडीज बेंज का जो Sign होता है ना, यहाँ आप देखो ये वाला Sign क्या है, मर्सिडीज बेंज का Sign है। इस तरीके का हमें देखने को मिलेगा यहाँ पे। इस डायग्राम में ये क्या है, एक्सरे है। एक्सरे में देखो ये थ्री पॉइंट्स आपको दिख रहे हैं इस तरीके से, तो ये किसको शो कर रहा है, मर्सिडीज बेंज Sign. सेकंड होता है बाई रेडिएट। बाई रेडिएट में क्या होता है, सीगल Sign मिलता है। सीगल, आपने वो पक्षी देखा है इस तरीके से जो समुद्र के आसपास उड़ते रहते हैं, इस तरीके का शेप होता है उनका। तो ये यहाँ पे देखो, जैसा मैंने अभी हाथ बनाया था सेम वैसा Sign मिल रहा है यहाँ पे। तो ये क्या होता है, सीगल Sign. ठीक है, ये समझ में आया। कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट की हम बात करें तो 60 टू 70 परसेंट केसेस में हम कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट से उसे ठीक करने की कोशिश करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पेशेंट को हम एडमिशन करेंगे अगर कोई उसको सीवियर पेन है तो। फिर जो उसका जो एच सी एल है, मतलब जो एसिड जो है उसको हम एस्पायरेट करेंगे राइल्स ट्यूब की हेल्प से। एंटीस्पाज्मोडिक्स देंगे। यहाँ जो हम ट्रीटमेंट कर रहे हैं वो प्रॉपरली सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट है, ठीक है। एंटीस्पाज्मोटिक देंगे मतलब उसको मॉर्फिन वगैरह का इंजेक्शन लगाएंगे, एट्रोपिन देंगे। एट्रोपिन क्या करेगा, मसल्स को रिलैक्स कर देगा। एंटीबायोटिक्स देंगे, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स देते हैं हम इसमें, और पेशेंट को कंप्लीट एनबीएम रखेंगे। एनबीएम से क्या मतलब है हमारा, निल बाय माउथ, मतलब उसको मुंह से कुछ भी खाने को नहीं देना है दो से तीन दिन तक। और इस पीरियड्स में हमें उसे कैसे रखना है, उसे हमें आईवी फ्लूइड पे रखना है कंप्लीटली। उसके अलावा कोलेसिस्टेक्टोमी हम करते हैं, वो दो तरीके, एक तो होती है प्लांट कोलेसिस्टेक्टोमी, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं अर्ली। सेकंड होती है इमरजेंसी कंडीशन, ठीक है। अब हम कैसे डिफाइन करेंगे कि अर्ली है या इमरजेंसी है। जो इमरजेंसी कंडीशन होती है ना, उसमें क्या होगा, पेशेंट को हाई ग्रेड फीवर हो या फिर sepsis हो या फिर शॉक में पेशेंट हो या gall bladder रप्चर हो जाए, ये जो कंडीशन होती है वो इमरजेंसी कंडीशन होती है। यहाँ हमें कुछ प्लान नहीं करना पड़ता है, पेशेंट जस्ट आया है, ये कंडीशन हमें दिख रही है, तो हम उसे टेन परसेंट केसेस में ऐसा होता है, उसे हम किसके लिए सजेस्ट करते हैं, अर्ली सॉरी इमरजेंसी कोलेसिस्टेक्टोमी के लिए हम सजेस्ट करते हैं। लेकिन सेकंड केस होता है अर्ली कोलेसिस्टेक्टोमी। इसमें क्या होता है, हम पेशेंट को एडमिट करते हैं, दो से सात दिन हम उसके जैसे पैरामीटर्स देखते हैं, जैसे डायबिटीज मेलाइटस है या हाइपरटेंशन है, हम इनको कंट्रोल करते हैं, उसके बाद हम सर्जरी के लिए जाते हैं। तो ये क्या हो गई, प्लान्ड सर्जरी हो गई, ठीक है। ये तो हमने बात की अभी तक अक्यूट के बारे में। अब हम बात करेंगे Chronic Cholecystitis के बारे में। Chronic Cholecystitis में बेसिकली क्या होता है कि जो अब जो gall bladder है उसमें लंबे टाइम से इन्फ्लामेशन था, तब जो इन्फ्लाम्ड जो gall bladder है वो क्या हो जाएगी, उसमें फाइब्रोसिस डेवलप होना लगेगी, मतलब वो हार्ड हो जाएगा, उसके जो फंक्शंस हैं वो खराब हो जाएंगे, वो खत्म हो जाएंगे। जो gall bladder है वो श्रिंक हो जाएगा, मतलब छोटा हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, ये हमें देखने को मिलेंगे। उस कंडीशन में हमें स्टोन प्रेजेंट हो सकते हैं, पेशेंट में Fatty जो भी फूड होगा उसका इंटॉलरेंस देखने को मिलेगा, Murphy Sign पॉजिटिव होगा, हम उसकी यूएसजी करवा के डायग्नोस करेंगे या फिर ओजीसी करवा के उसको डायग्नोस करेंगे, ठीक है।
आ, उसके बाद इसमें एक ही ट्रीटमेंट है, हमें कोलेसिस्टेक्टोमी करना पड़ेगा। कोलेसिस्टेक्टोमी में बेसिकली होता क्या है कि जो सिस्टिक डक्ट होती है वहां से हम गॉल ब्लैडर को काट के अलग कर देते हैं। यहाँ आप देखो ये गॉल ब्लैडर है, ये सिस्टिक डक्ट है, यहाँ स्टोन है, तो यहाँ से इसे कट किया, कट करके इस पार्ट को अलग कर दिया, तो मतलब गॉल ब्लैडर को कम्प्लीटली रिमूव कर दिया जाता है, ठीक है। अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका पसंद आया हो तो please like and subscribe to my channel. Thank you.